अस्सलाम जी। सो इस लेसन में हम लोग Clone Stamp Tool को अंडरस्टैंड करते हैं कि how the clone stamp tool works. तो यहाँ पे मैं Clone Stamp Tool की सिलेक्शन कर रहा हूँ और इसको थोड़ा सा अंडरस्टैंड कर लेते हैं Clone Stamp Tool क्या चीज़ है। अगर मैं इसके ऊपर होवर करूँ तो यहाँ पे आपको कुछ वो एक रफ सी प्रैक्टिस दिखा रहा है कि दैट हाउ इट्स वर्किंग। तो एग्जैक्टली Clone Stamp Tool करता क्या है? Clone Stamp Tool एग्जैक्टली आपके पिक्सल्स को कॉपी करता है और एक नई लोकेशन के ऊपर आप उसको शिफ्ट कर सकते हैं। जैसा कि अगर मैं इसका ब्रश का साइज़ थोड़ा सा बड़ा करूं, ठीक है, और इसका हम सैंपल लेते हैं जी। यहाँ पे मैं ऑल्ट प्रेस कर रहा हूँ और इसका यहाँ से एक सैंपल ले लेते हैं, ठीक है। सैंपल इसका यहाँ बॉटम से लेते हैं, ठीक है, और यहाँ पे जी इसको ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये आपके पिक्सल्स को अंडरस्टैंड नहीं करेगा कि आपकी नई जगह पे किस तरह के पिक्सल्स हैं आ, इन उसके आसपास जहाँ पे आप अपने पिक्सल्स को कॉपी करने जा रहे हैं, बल्कि आपके पिक्सल्स को एज इट इज़ उठाएगा और एज इट इज़ उनको कॉपी कर देगा नई लोकेशन के ऊपर, ठीक है। अगर हम इसी जगह पे मज़ीद इसके और पिक्सल्स को देखते हैं आ, तो जैसा कि आपको यहाँ पे कुछ रेक्टेंगुलर इस फिल्म के होल्स नज़र आ रहे हैं, तो हम इन होल्स को फिल करना चाह रहे हैं। तो इसको फिल करने के लिए एग्जैक्टली हमें इस फिल्म का ये वाला हिस्सा चाहिए। तो मैं इसको यहाँ से ऑल्ट प्रेस करके इसका सैंपल ले रहा हूँ और सिंपल इसको हम यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। सैंपल थोड़ा सा ऊपर से लेते हैं, ठीक है जी। तो उसने क्या किया, उसने एग्जैक्टली एज इट इज़ यहाँ से पिक्सल्स को उठाया और यहाँ पे पेस्ट कर दिया। Although this is a not a good option for this kind of editing, यहाँ पे हम मज़ीद कंटेंट अवेयर का इस्तेमाल भी कर सकते थे, इसके अलावा हम पैच टूल का इस्तेमाल भी कर सकते थे, क्योंकि वो आसपास के एनवायरनमेंट को भी अंडरस्टैंड करता है और उसके अलावा उसके बाद पिक्सल्स को मूव करता है। So this is not a good option, लेकिन हम सिर्फ अंडरस्टैंड करने के that how the clone stamp tool works, ठीक है। एग्जैक्टली ये सेम पिक्सल्स को उठाता है और नई जगह पे प्लेस कर देता है। तो अगर इस सिनेरियो में भी देखें तो यहाँ पे clone stamp tool is not one of the most effective tools, ठीक है। एक और हम इमेज के ऊपर आते हैं, ये वाली इमेज है। अगर हम इस स्पॉट को देखें जो आपको यहाँ पे एज के ऊपर एक स्पॉट नज़र आ रहा है, इस स्पॉट को हम रिमूव करना चाहते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ से हीलिंग ब्रश टूल लेता हूँ, एक सैंपल लेता हूँ और इसको फिल करने की कोशिश करता हूँ। यहाँ से एक सैंपल लेता हूँ, तो अगर आप गौर से देखें तो आपको यहाँ पे बिल्कुल बेहतर रिजल्ट्स नहीं मिल रहे, ये थोड़ा सा वाइट पार्ट बाहर को एक्सटेंड कर रहा है। तो इसके लिए बेहतर है कि आप Clone Stamp Tool का इस्तेमाल करें, क्योंकि ये एग्जैक्टली सेम पिक्सल्स को उठाएगा और नई लोकेशन पे मूव कर देगा। ठीक है, मैं यहाँ से सैंपल ले रहा हूँ और उसके बाद मैं इसको यहाँ पे मूव कर लेता हूँ। ठीक है, सैंपल लेता हूँ और इसको यहाँ पे मूव कर लेता हूँ। ठीक है, although healing brush tool is very effective, लेकिन इस सिनेरियो में clone stamp tool was more effective as compare to the healing brush tool. ठीक है, सो इट डिपेंड्स कि आप किस तरह के इमेज पे काम कर रहे हैं और आपको किस टूल की ज़्यादा ज़रूरत है। ठीक है जी, हमारे पास एक नया कीबोर्ड है, बड़ा बड़ा कलरफुल सा कीबोर्ड है। आ, तो हम यहाँ पे कुछ कीज़ को मूव करके देखते हैं, उसको Clone Stamp Tool से क्लोन करके देखते हैं। ठीक है, जैसा कि हमारे पास यहाँ पे क्विट का बटन है। ठीक है, तो क्विट के बटन को हम मूव करते हैं एक नई लोकेशन के ऊपर और नए पिक्सल्स को रिप्लेस कर देते हैं इन पिक्सल्स के साथ। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ का ख़ास ख्याल रखना पड़ेगा कि दोनों बटन्स के ऊपर शेडोज़ और हर चीज़ बहुत ज़्यादा सिमिलर होनी चाहिए, ताकि जब हम Clone Stamp Tool का इस्तेमाल करेंगे तो यहाँ पे ये नए एनवायरनमेंट के पिक्सल को अंडरस्टैंड नहीं करेगा, बल्कि एज इट इज़ सोर्स के पिक्सल्स को रिप्लेस कर देगा। ठीक है, तो यहाँ पे इसका सैंपल लेते हैं और नई लोकेशन पे मूव करते हैं जी। ठीक है, ये सैंपल लेते हैं यहाँ से और यहाँ पे नई लोकेशन पे मूव करते हैं। ठीक है जी, तो ये हमने अपने की को क्लोन कर दिया एक सेकंड की के ऊपर। ठीक है, तो इसने एग्जैक्टली सेम पिक्सल्स को उठाया और उनको एज इट इज़ कॉपी कर दिया और यहाँ पे आपको कोई डिस्टॉर्शन नज़र नहीं आएगी, जो भी टेक्स्ट यहाँ पे लिखा हुआ है और कुछ आइकॉन्स बने हुए हैं। जबकि यहाँ पे अगर हम कंटेंट अवेयर टूल का इस्तेमाल करते तो वो हमारे पिक्सल्स को तो मूव कर लेता, लेकिन पॉसिबिलिटी थी कि शायद वो हमारी कुछ पिक्सल्स को थोड़ा सा डिस्टॉर्ट करता, क्योंकि उसने कोशिश ये करनी थी कि उसको नए एनवायरनमेंट में फ़िक्स किया जाए और उसमें पॉसिबिलिटी है कि कुछ पिक्सल्स को वो थोड़ा सा डिस्टॉर्ट कर दे। ठीक है, तो फॉर एग्जांपल हम इस बटन के ऊपर इन सिंबल्स को थोड़ा सा मूव करना चाह रहे हैं एक नई लोकेशन के ऊपर, तो मैं दोबारा से Clone Stamp Tool लेता हूँ, इसका मैं यहाँ से एक सैंपल लेता हूँ और इसको हम मूव कर देते हैं इस लोकेशन के ऊपर। ठीक है, और अगर मैं साइड पे लेके जाऊँगा इसका जो सैंपल है वो यहाँ से लेते हैं, ठीक है। तो कुछ इस तरह से आप अपने पिक्सल्स को रिप्लेस कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं। राइट जी, so this is how you can make use of the clone stamp tool. I hope कि आपको समझ आई होगी कि clone stamp tool, spot healing, healing, patch tool और कंटेंट अवेयर टूल किस तरह से काम करते हैं। और ये अब आपने डिसाइड करना है कि आप किस इमेज को एडिट करने जा रहे हैं और आपको किस तरह के रिजल्ट्स रिक्वायर्ड हैं, उसके हिसाब से आप टूल की सिलेक्शन कीजिएगा। सो प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा, प्रैक्टिस के बगैर it's very difficult to understand the difference between these tools. और इसके ऊपर अपने जो हाथ है उसकी ग्रिप को मजबूत कीजिएगा। So see you in the next lesson, thank you so much.